नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही चैनल awadhkaalok पर। दोस्तों, ज़िंदगी के हज़ार रंग हैं, कभी सुख है तो कभी दुख है। हमें लगता है कि हम ज़िंदगी को जी रहे हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि हम ज़िंदगी को नहीं, ज़िंदगी हमें जी रही होती है। समय का पहिया जैसे जैसे घूमता है, ये अपने रंग दिखाती रहती है। कभी-कभी तो हमें ये लगता है कि सब कुछ हमारे हिसाब से चल रहा है, पर ऐसा होता तो सोचिए क्या हम दुख का चुनाव करते? बिल्कुल नहीं। और देखिए ना, कितने सोच समझ के हम अपने फैसले लेते हैं, लेकिन कभी-कभार हम उन फैसलों में फिसड्डी साबित होते हैं। खैर, छोड़ते हैं इन बातों को और ब्लॉग को आगे बढ़ा लेते हैं। कई दिनों से मैंने अपने इस चैनल पर बिल्कुल भी वीडियोस नहीं डाली। समय अभाव भी था और साथ ही साथ जो है ज़िंदगी की उलझने। लेकिन आप लोगों का प्यार इस चैनल पर इतना बरस रहा है, नए नए लोग जुड़ते ही जा रहे हैं, जुड़ते ही जा रहे हैं, तो मुझे भी लगा कि अब मेरा भी दायित्व तो बनता है कि मैं अपने ब्लॉग्स के साथ आप लोगों के लिए जो है नई नई चीज़ें और नई नई बातें लेकर आता रहूं। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो नियर अबाउट कंप्लीट हो गया था किचन का। तो यहाँ पर टाइल्स और पत्थर का काम नहीं हुआ था, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था और इसके प्रीवियस ब्लॉग में मैंने दिखाया था कि हम लोग जा, जाकर जो है वो टाइल्स और पत्थर जो है वो ले आए थे। तो अभी ग्राउंड पर हमारे यहाँ जो है वो फिनिशिंग नहीं होगी, क्योंकि ग्राउंड पर मैं मार्बल का वर्क कराना चाहता हूँ। मार्बल वर्क जो है वो गांव में मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही टिकाऊ होता है। यहाँ पर ये गेट वाला वर्क जो है ये भी नियर अबाउट कंप्लीट हो चुका था और गेट खड़ा होने के बाद ये करीब एक हफ्ते तक तो इसको खुलना नहीं था, इस वजह से बड़े इंतज़ाम के साथ इसको रोका गया था। और अभी आप लोगों को दिख रहा होगा इसके एक साइड में प्राइमर नहीं हुआ है और आज जब मैं इस वीडियो का वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो अब तक ये कंप्लीट नहीं हो पाया है। मुझे करना होता तो शायद मैं कर देता, लेकिन gardening का वर्क मेरे पास इतना ज़्यादा हो जाता है और जब से मैं gardening के साथ साथ ब्लॉगिंग पे आया तो मेरे पास समय की कमी और भी ज़्यादा होने लगी, क्योंकि सुबह शाम मात्र गिनकर मुझे अगर देखे जाएँ तो चार से पाँच घंटे जो हैं वो दोनों मिलाकर मिलते होंगे। उसी में मुझे ड्यूटी के लिए तैयार भी होना होता है, खाना भी खाना होता है, शाम को जो है थोड़ा सा आराम भी करना होता है और उसके बाद फिर से gardening का वर्क करना होता है। तो बड़ी मुश्किल है मेरे लिए जो है इसको खुद कर पाना। और ये आम का जो पेड़ है यहाँ पर, ये यहीं पर रहेगा, क्योंकि इस बार इस पर नवंबर से ही जो है वो मंजरी आना शुरू हो गई हैं। और ये घर का लुक है जो बाहर से, जहाँ पर मैंने किचन गार्डन लगा रखा था वहाँ से कुछ लुक निकल के ऐसा आता है। और ये गाय के लिए मैंने जो बनवाया है सामने, इनके लिए जो है हौदी का भी इंतज़ाम कर रहा हूँ, जिसको नाद बोलते हैं।
जब कंप्लीट जो है मिट्टी सामने पड़ जाएगी और इस पे ईंट वगैरह का काम हो जाएगा और बीच में मेरा पार्क जो मैंने अपने माइंड में रख रखा है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो शायद लुक और भी ज़्यादा अच्छे से निकल के आएगा। और थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, जो पत्थर हम लोगों ने लिया था ये थोड़ा महंगा तो ज़रूर था, महंगा देखकर ही लगा कि ये बहुत अच्छा होगा, लेकिन था क्या कि इसकी चिकनाहट इतनी ज़्यादा थी कि इसमें थोड़ा मोल्डिंग का काम जो है वो मुश्किल से हो पा रहा था। खैर, बहुत अच्छी फिनिशिंग निकल के आई थी। मैं भैया लोग जो थे इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था। मतलब इस पूरे जो कंस्ट्रक्शन का जो काम चला था उसमें सबसे अच्छा काम अगर किसी का मुझे लगा तो इन भैया लोग का लगा। ये लोग जब तक रहे अपना काम किया और मात्र तीन दिनों के अंदर जो है पूरा टाइल्स और पत्थर का काम जो है वो कंप्लीट कर दिया। थोड़ी लाइट की प्रॉब्लम जो है गांव में रह रही थी, जिसकी वजह से थोड़ी सी समस्या तो हो रही थी, लेकिन फिर भी जो है इन्होंने मन लगाकर अपना काम किया। कभी-कभार होता क्या है कि जो है कुछ लोग अपने वर्क के लिए काफ़ी डेडिकेटेड होते हैं और मेरे हिसाब से अगर हम अपने वर्क में डेडिकेशन नहीं रखते, काम कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है। किसी भी काम को अगर हम कर रहे हैं तो उसमें सक्सेस हमको तभी मिल सकती है जब हम थोड़ा अपने वर्क को लेकर डेडिकेट रहें। ये हल्का सा लुक आपको जो है वो किचन का देखने को मिल रहा है। अभी नीचे जो है वो थोड़ा फिनिशिंग नहीं हो पाई है, बाकी ऊपर ये यही वाली टाइल्स जो है हम लोगों ने सेलेक्ट की थी। अभी फाइनल लुक जो है मैं ये नहीं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, जब पूरा ठीक से अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। और बाहर अंदर जो किचन के बाहर जो हम लोगों ने डिश वॉशिंग एरिया बनाया था तो वहाँ पर ये वॉश बेसिन लगा हुआ था और उसको निकाल कर हमने बाहर यहाँ पर शिफ्ट करा दिया। ये एरिया बिल्कुल भी नॉन यूजेबल था, बेकार सा पड़ा हुआ था, साइड में बिल्कुल मिट्टी वगैरह जो है वो गिरी रहती थी, देखने में भी अच्छा नहीं लगता था। लेकिन अब देखिए ये इस वाल के किनारे बिल्कुल कोने पे ये लग गया, तो अब धीरे धीरे करके जो है वो छोटा सा पोर्शन भी देखिए यूजेबल हो गया। और ये सामने से कुछ ऐसा लुक जो है वो निकल रहा है। जब मुझे लगता है फर्स्ट फ्लोर बनेगा घर का तब और भी अच्छा लुक जो है वो शायद निकल के आएगा। खैर, वीडियो को अब यहीं पर एंड करते हैं। कैसे लगा आपको ये ब्लॉग छोटा सा जो मैंने बनाया, कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए bye bye and take care.